नमस्कार। पैथोलॉजी के इस लेक्चर सीरीज में अब हम बात करेंगे ACUTE INFLAMMATION के बारे में। हम जानते हैं कि ACUTE INFLAMMATION के दो फेजेस होते हैं। इसमें दो इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं, एक वैस्कुलर इवेंट्स जिसके बारे में हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं, उसके बाद होता है इसमें सेलुलर इवेंट्स। इन दोनों ही इवेंट्स को होने के लिए कुछ केमिकल मीडिएटर्स मदद करते हैं। ये हमारा आपका ऑब्जेक्टिव है जिसमें हम इस लेक्चर में बात करेंगे वैस्कुलर इवेंट्स के बारे में और सेलुलर इवेंट्स के बारे में। केमिकल मीडिएटर्स के बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो ये कैसे वैस्कुलर इवेंट्स में क्या-क्या होता है, सेलुलर इवेंट्स के दौरान क्या होती हैं चीज़ें और केमिकल मीडिएटर्स क्या हैं, इनके बारे में जानकारी होना ज़रूरी है, न सिर्फ INFLAMMATION को समझने के लिए, बल्कि अगर हम इस टॉपिक को समझ जाते हैं तो सिस्टमिक पैथोलॉजी और पूरी तरीके से जो इस पर बेस्ड अप्लाइड जो कॉन्सेप्ट्स बनेंगे वो सर्जरी में, मेडिसिन में बहुत सारे जगहों पर काम आएँगे। तो अब हम बात करते हैं INFLAMMATION के वैस्कुलर इवेंट्स के बारे में। हम vascular events in ACUTE INFLAMMATION की बात करेंगे। इसमें जब हम बात करते हैं तो पता चलता है कि जब किसी जगह पर कहीं नॉक्सियस स्टिमुलाई, कहीं बैक्टीरिया का अटैक हुआ है, तो इमीडिएट जो रिस्पॉन्स होता है उसके वजह से ट्रांजिएंट वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन होता है। किसका? आर्ट्रियोल्स का। यहां पर अचानक पहले तो वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन होगा, ये पॉइंट क्लियर होना चाहिए। उसके बाद ये प्रक्रिया ट्रांजिएंट होती है, थोड़े देर के लिए, with in one to two seconds के बाद अगली स्टेप स्टार्ट होती है, जिसमें progressive persistent progressive vasodilation of arterioles होता है। अब क्या हुआ, ब्लड का फ्लो बढ़ा दिया जाता है। यहां पर तो तुरंत वो इमीडिएट रिस्पॉन्स था, लेकिन बाद में जब केमिकल मीडिएटर्स वहां पहुंचते हैं, नॉक्सियस स्टिमुलाई के आसपास के हिस्से से जब केमिकल मीडिएटर्स पहुंचते हैं तो वो वैसोडाइलेट कराना शुरू करते हैं। तो शुरुआती वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन जो with in one to two seconds के बाद वैसोडाइलेशन की प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है। अब यहां प्रोग्रेसिव वैसोडाइलेशन की वजह से यहां पर जो एक्सियल, जो नॉर्मल फ्लो होता है वो अब चेंज होने लगता है। इस दौरान इंडोथेलियल सेल्स अब आगे अगले स्टेप में स्वेल करने लगती हैं और उनके बीच की गैपिंग बढ़ने लगती है। तो यहां पर इंडोथेलियल सेल्स के बीच का गैपिंग इंक्रीज करने लगता है। इन सारी चीजों को हम डिस्कस करेंगे। पहले इनके बीच में गैप बिल्कुल नहीं होता है, अब वो गैप इंक्रीज करने लगता है। ये क्यों इंक्रीज करता है, इन सारी चीजों पर हम डिस्कस करेंगे। तो इस तरीके से हम वैस्कुलर इवेंट्स में क्या देख रहे हैं, इंडोथेलियल सेल स्वेल कर गई हैं, थोड़ा ये स्वेल कर गई हैं, ये श्रिंक भी करती हैं, तभी ये बीच में गैप तैयार होता है। तो स्वेल करती हैं, श्रिंक करती हैं और ये सेपरेट होती हैं, जिसकी वजह से यहां से फ्लूइड को बाहर जाने का रास्ता मिलता है। तो इस तरीके से यहां पर जब ये इंडोथेलियल सेल सेपरेट होंगी तो यहां से एक्सुडेशन की प्रोसेस होगी। अभी हम उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, पिछले लेक्चर में भी हमने बात किया था वैसे। तो यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहले तो ट्रांसुडेशन थोड़े देर के लिए होता है। ये जो मैंने ट्रांसुडेशन लिखा है ये गलत नहीं लिखा है, ट्रांसुडेशन थोड़े देर के लिए होता है। बाकी बेसिकली क्या होता है, एक्सुडेशन की प्रोसेस होती है, एक्सुडेट्स वहाँ पर रिलीज होते हैं। एक्सुडेट्स क्या होता है, एक्सुडेट्स में प्रोटीन प्लस लिक्विड कंटेंट होता है, प्रोटीन होता है, उसमें क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं, प्रोटीन्स के रूप में antibodies, fibrin protein, neutrophils, macrophages, ये सारे बाहर निकलने लगते हैं। मैंने आपको बताया जो गैपिंग है उससे ये सारी चीजें जब बाहर निकलती हैं तो hallmark of acute inflammation exudates का रिलीज होने को माना जाता है। तो इस दौरान ये सारे के सारे जो क्लॉटिंग फैक्टर्स, फ्लूइड सब कुछ बाहर जाने लगा है। तो इसके बाद क्या होता है, ल्यूकोसाइट्स लास्ट में माइग्रेट करते हैं। तो ये सारी जो घटनाएँ घटती हैं ये एक्यूट INFLAMMATION के दौरान होती हैं। एक्यूट INFLAMMATION के दौरान ल्यूकोसाइट्स पहले सेंटर में होते हैं, जिसको हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया है, फिर वो मार्जिन्स की ओर आते हैं और उसके बाद वो माइग्रेट होने के लिए तैयार होते हैं। तो ये मार्जिन पर आते हैं, फिर माइग्रेट करते हैं और ये इसके बाद सेलुलर इवेंट्स में हम देखते हैं कि वो डायबिटीज के बाद साइट पर पहुँचने के लिए तैयार होते हैं। तो यहाँ हमें ये बात समझना जरूरी है कि आखिर ऐसा क्या होता है कि इंडोथेलियल की इन, इंडोथेलियम की इन दीवारों के बीच में कैसे गैप तैयार होता है, वो क्या होता है जिसकी वजह से फ्लूइड बाहर बह करके आता है। आपसे क्वेश्चन के रूप में यह पूछा जा सकता है, enumerate the causes of leaky endothelium. Leaky endothelium के कॉजेज क्या हो सकते हैं, कैसे वैस्कुलर परमेबिलिटी बढ़ जाती है। तो इसका पहला कारण यह होता है कि इंडोथेलियल सेल्स कॉन्ट्रैक्ट करें, जिसकी वजह से इंट्रासेलुलर गैप बने। तो ये बात कहां देखने को मिलती है? आप पिछले जो हमने आपको अभी एक फ्लो चार्ट बताया था उसमें मैंने आपको बताया आर्टरियोल्स सबसे पहले डायलेट, डायलेट होते हैं, बाद में वो इफेक्ट बढ़ते बढ़ते कैपिलरीज और फिर वेन्यूल्स तक पहुँचता है। आप बात समझ रहे हैं, इमेजिन करते हुए चलें, जैसा कि मैंने अभी यहाँ पर आप इमेजिन करें तो सबसे पहले आर्टरियोल्स का वैसोडाइलेशन, फिर कैपिलरीज भी वैसोडाइलेट होती हैं, उसके बाद वेन्यूल्स भी वैसोडाइलेट होते हैं। तो इस पूरी INFLAMMATION की प्रोसेस में ओवरऑल ये पूरे के पूरे जोन में वैसोडाइलेशन की प्रोसेस होती है। तो ये यहाँ पर लीकिंग के लिए पहला ये हो सकता है कि इंडोथेलियल सेल्स कॉन्ट्रैक्ट करें केमिकल मीडिएटर्स की वजह से। मैंने आपको बताया इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है केमिकल मीडिएटर्स का इंपॉर्टेंस समझना। तो ये इंट्रासेलुलर गैप तैयार करते हैं। ये गैप किस जगहों पर देखा जाता है, इस तरीके की मैकेनिज्म किन जगहों पर काम करती है? इस तरीके की मैकेनिज्म वेन्यूल्स पर काम करती है। और इसके लिए कौन काम करते हैं? इसके लिए हिस्टामिन्स काम करते हैं, इसके लिए ल्यूकोट्राइन्स काम करते हैं। ये ल्यूकोट्राइन्स और हिस्टामिन क्या हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। ये सबसे कॉमन, कॉमनली होने वाली घटना है जो बहुत तेजी से होती है और थोड़े ही देर में ये खत्म भी हो जाती है, क्योंकि एक्यूट INFLAMMATION का इवेंट्स थोड़ी देर के लिए होता है। तो आप समझ सकते हैं इस तरीके की लीकेज ये इन केमिकल मीडिएटर्स के द्वारा होता है। ये सबसे कॉमन मैकेनिज्म है, ये बहुत तेजी से होता है, बहुत जल्दी शॉर्ट लिव्ड होता है, कुछ ही मिनट्स में इसका इफेक्ट सबसाइड हो जाता है। तो इंडोथेलियल सेल्स के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से गैप तैयार होता है। तो इस दौरान होगा क्या, ये मीडिएटर्स करते क्या हैं, इसके भीतर के जो साइटोस्केलेटल जो प्रोटीन्स हैं, देखें आप इसको, तो वो कॉन्ट्रैक्ट हो रही हैं। कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से थोड़ा सा ये सेल थिक हो जाएगा और यहाँ गैप तैयार हो जाता है। तो साइटोस्केलेटल प्रोटीन्स जो हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करती हैं। ये रैपिडली रिवर्सल प्रोसेस होती है, पहली प्रोसेस। और इंडोथेलियल सेल रिट्रैक्शन की जो प्रक्रिया है, इसमें हमने बात किया ना कि, अ, ये कैसे हुआ, इंडोथेलियल सेल्स की रिट्रैक्शन की वजह से ये इमीडिएट रिस्पॉन्स रहा। ये तुरंत जो रिस्पॉन्स आया है उसमें ये रिवर्सिबल मैकेनिज्म का था, इसमें हिस्टामिन का काम होता है, ल्यूकोट्राइन्स का काम होता है, साइटोकाइन मीडिएटर्स भी काम करते हैं, टिश्यू नेक्रोटिक फैक्टर और I L one भी काम करते हैं। इनके बारे में हम डिटेल में नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। हम, हमें केमिकल मीडिएटर्स के बारे में जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि सिस्टमिक जो पैथोलॉजी है और उस पर बेस्ड जो, अ, सब्जेक्ट्स हैं, क्लिनिकल सब्जेक्ट्स हैं, उनकी समझ बेहतर करने के लिए ये मीडिएटर्स की अच्छी जानकारी होना ज़रूरी है। अभी सिर्फ आप ये समझिए, हिस्टामिन, ल्यूट्रो, अ, ल्यूकोट्राइन्स और ये जो साइटोकाइन मीडिएटर्स हैं, ये इस प्रोसेस को इन, अ, इंड्यूस करते हैं। इस दौरान आपने देखा साइटोस्केलेटल कॉन्ट्रैक्शन होता है, इस वजह से स्ट्रक्चरल रीऑर्गेनाइजेशन होता है, सेल रिट्रैक्ट करती है और ये घटना इतने लंबे समय तक नहीं होती। ये बात गलत लिखा हुआ है, ये घटना केवल थोड़े ही कुछ मिनट्स में ही, ये, उम, 15 टू 30 मिनट्स के भीतर ही ये सबसाइड हो जाती है। तो इंडोथेलियल सेल का रिट्रैक्शन इतने लंबे समय तक नहीं होता। इंडोथेलियल सेल्स के रिट्रैक्शन की जो प्रोसेस है ये 15 टू 30 मिनट्स में ही खत्म हो जाती है, कुछ मिनट्स में स्टार्ट होता है, शॉर्ट लिव्ड होता है। अब अगली प्रोसेस क्या होता है, कई बार ये होता है कि इंडोथेलियल सेल्स को ही डैमेज कर दे। वो, अ, मान लीजिए कहीं हमने पंक्चर किया जिसकी वजह से इंडोथेलियल सेल्स डैमेज हो गई, तो ये भी एक कारण हो सकता है। इसका साइट कोई फिक्स तो होगा नहीं, ये डायरेक्ट इंजरी होती है जिसमें आर्टरियोल्स, कैपिलरीज, वेन्यूल्स ये कोई भी प्रभावित हो सकते हैं। किन घटनाओं में? जब टॉक्सिन्स, बर्न्स, केमिकल्स रिलीज होते हैं। ये फास्ट होता है और चूंकि टॉक्सिन्स की वजह से है, सेल डैमेज हुई है, तो ये लंबे समय तक सर्वाइव कर सकता है, इस तरीके का मैकेनिज्म। तो आप समझ सकते हैं इस तरीके के डैमेज होने की घटनाएं लंबे समय तक हो सकती हैं। डायरेक्ट इंडोथेलियल सेल की इंजरी सीवियर इंजरी के दौरान देखने को मिलती है, बर्न्स में, इन्फेक्शन के दौरान, और ये इमीडिएटली आफ्टर सर्जरी भी हो सकता है, और कई घंटों तक ये इमीडिएट सस्टेन्ड रिस्पॉन्स इसे कहते हैं। अभी इसके पहले जो मैंने आपसे कहा था वो रैपिड रिस्पॉन्स था, इमीडिएट ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स था। आप बात समझें, अगर आपसे लैंग्वेज चेंज किया जाए तो पिछले वाली बात के लिए जिसमें हमने कहा इंडोथेलियल गैप्स जो बात बनती हैं, इंडोथेलियल गैप्स जो फॉर्म होती हैं उनके लिए जो पिछली जो हमने डिस्कस किया इंडोथेलियल गैप्स के लिए कहते हैं इमीडिएट ट्रांजिएंट, जो थोड़े देर के लिए होता है, तो वो इमीडिएट ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स था। और ये क्या है? इमीडिएट सस्टेन्ड रिस्पॉन्स है जिसमें एंडोथेलियल सेल्स की इंजरी हुई है। ये फास्ट तो होता है लेकिन लंबे समय तक परसिस्ट कर सकता है क्योंकि यहाँ सेल डैमेज हुआ है, तो ये प्रोसेस होती है। इसके अलावा leukocyte dependent endothelial cell injury ये भी हो सकता है। ये ल्यूकोसाइट्स पहुंचे और ये ल्यूकोसाइट्स पहुंच करके एंडोथेलियल सेल्स से जब ये अटैच होते हैं तो उस दौरान ये इनकी दीवारों को, इन सेल्स को डैमेज कर सकते हैं। ऐसा leukocyte dependent injury mostly venules में देखने को मिलती है, पल्मोनरी कैपिलरीज में। ये इसमें लेट रिस्पॉन्स होता है, आप जानते हैं कि ये काफ़ी देर बाद ये होगा और ये काफ़ी लंबे समय तक लॉन्ग लिव्ड होता है। यहाँ ल्यूकोसाइट्स एकुमुलेट होते हैं इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स के दौरान, इस वजह से यहाँ पर जो ल्यूकोसाइट्स टॉक्सिक ऑक्सीजन स्पीशीज जो जनरेट करते हैं और प्रोटियोलिटिक एंजाइम जो रिलीज होती हैं उसकी वजह से यहाँ पर ये इंजरी होता है, जिसकी वजह से लीकेज होता है। तो अल्टीमेटली हमें वैस्कुलर इवेंट में समझना था कि नेचुरली वैस्कुलर लीकेज होती हैं, लेकिन कई मामलों में ऐसा होता है कि लीकेज यहाँ पर एंडोथेलियल सेल्स के डैमेज होने की वजह से होती हैं, जिसके लिए कोई एक्सटर्नल सोर्स से इंजरी हमने देखा, फिर हमने देखा ल्यूकोसाइट्स भी इंजर्ड कर सकते हैं। अब हम देख रहे हैं न्यू ब्लड वेसल्स, नए नए जो ब्लड वेसल्स बन रहे हैं, आप देखें ये जो नए नए ब्लड वेसल्स बन रहे हैं उनमें एंडोथेलियम की जो डिवीजन हो रही है वो काफ़ी मुश्किल भरी है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एंडोथेलियल सेल्स इतने मजबूत नहीं हैं और अगर यहाँ इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस अगर हो रही है तो ये सेल्स बहुत कमज़ोर हैं, यहाँ से लीकेज आसानी से हो सकता है। तो यहाँ वैस्कुलर एंडोथेलियल ग्रोथ फैक्टर्स के द्वारा ये लीकेज होती है और यहाँ हिस्टामिन या सब्सटेंस पी जो नॉर्मल केमिकल मीडिएटर्स होते हैं उनका रिस्पॉन्स यहाँ कम होता है। तो ये न्यू वेसल फॉर्मेशन वाले साइट्स पर लीकेज की घटनाएं देखी जाती हैं, ये एंजियोजेनेसिस वाले साइट्स पर होती है। और यहाँ पर इसके बारे में ज़्यादा नहीं जानना, बस ये समझना है कि लीकेज न्यू ब्लड वेसल से भी हो सकती है वैस्कुलर परमिबिलिटी की। अब हमने देखा कि वैस्कुलर परमिबिलिटी बढ़ती ही बढ़ती है, चाहे उसका मैकेनिज्म नेचुरल हो या कोई भी हो। तो ये वैस्कुलर एंडोथेलियल सेल्स के जो ग्रोथ फैक्टर्स होते हैं वीईजीएफ के द्वारा ये होता है। यहाँ हिस्टामिन्स रिस्पॉन्सिबल हिस्टामिन्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी उतनी ज़्यादा नहीं देखी गई है।
अब आपने जितना भी इवेंट्स देखा है उसमें आपने क्या देखा? अगर हम आपसे बात कहें तो यहाँ पर आपने देखा कि जो ब्लड वेसल्स हैं, इन ब्लड वेसल्स में फ्लो होते हुए ब्लड को आपने समझा इससे पहले। इसके पहले जो पार्ट वन के लेक्चर थे उसमें आपने देखा वैसोडाइलेशन होता है। वैसोडाइलेशन के बाद आप देख रहे हैं ये डब्ल्यूबीसी क्या कर रहा है, ये मार्जिन्स की ओर आ रहा है और उसके बाद डायपिडेसिस करेगा। आप यहाँ देखें ये रोलिंग की प्रोसेस हो रही है। रोलिंग की प्रोसेस कैसे होती है इसको हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था। इसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं ये अडहेयर होता है, चिपकता है, फिर उसके बाद यहाँ पर स्ट्रेच होता है और उसी दौरान जो गैपिंग बढ़ी है एंडोथेलियल सेल्स की, उन गैपिंग की रास्ते से ये बाहर निकल जाता है। इस पूरी प्रोसेस के दौरान केमिकल मीडिएटर्स उसे गाइड करते रहते हैं। यहाँ पर ये कीमोटैक्सिस की वजह से यहाँ ये पहुंचता है। तो यहाँ आप देख रहे हैं जहाँ साइट ऑफ इंजरी है वहां से लगातार इस पूरी प्रोसेस को गवर्न करने के लिए मीडिएटर्स काम करते हैं, जिसकी वजह से पूरा का पूरा रिस्पॉन्स आता है। इस दौरान अगर आप डब्ल्यूबीसी के बारे में जो ध्यान देते हुए, जो न्यूट्रोफिल्स को ध्यान में रखते हुए जो घटनाएं आप देख रहे हैं, इसमें आप कह सकते हैं ना, सबसे पहले ये मार्जिन की ओर गया, रोल किया, एडहेशन हुआ, फिर ट्रांसमाइग्रेशन हुआ, ट्रांसमाइग्रेशन, फिर क्या हुआ, फिर ये कीमोटैक्सिस, केमिकल्स ने इसको गाइड किया कि आप यहां पर आइए, यहां कंसंट्रेटेड जोन है जहां, जहां बैक्टीरिया है जिसको मार करके खाना है। तो इस पूरी प्रक्रिया को अभी हम एक और एनिमेशन के द्वारा समझेंगे। यहाँ पर एक चीज़ और आपको समझना है कि आ, कुछ मॉलिक्यूल्स हैं जो एक्सपोज होते हैं। आपको मैंने बताया था कि ये पूरी की पूरी प्रक्रिया कुछ मॉलिक्यूल्स के एक्सपोज होने से प्रभावित होती है। यहाँ पर मैंने आपको बताया था सेलेक्टिन्स होते हैं, सेलेक्टिन्स, सेलेक्टिन्स जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, सेलेक्टिन जो मॉलिक्यूल्स हैं ये यहाँ पर एक्सपोज होते हैं। सेलेक्टिन क्या किससे जाकर के बाइंड होता है, आपको बताया था सेलेक्टिन कई टाइप्स के होते हैं। इस पूरे इवेंट्स को हम लोगों ने एक तरीके से पहले ही डिस्कस किया है। इसमें सेलेक्टिन्स कितने तरीके के होते हैं इस बारे में हम लोगों ने पहले ही चर्चा किया है। सेलेक्टिन जो तीन तरीके का होता है, L selectin, E selectin, P selectin. तो यहां पर आपको समझना है इंडोथेलियल सेलेक्टिन, ई सेलेक्टिन के बारे में हमने चर्चा किया था। ई सेलेक्टिन एक्सप्रेस करता है अपने रिस्पॉन्स को सियालिल लेविस एक्स मॉलिक्यूल के साथ। आपको पता होगा जो डब्ल्यूबीसी का मॉलिक्यूल होता है। यहां पर पाए जाने वाला ई सेलेक्टिन डब्ल्यूबीसी के सरफेस पर पाए जाने वाले सियालिल लेविस एक्स रिसेप्टर के साथ आपस में इंटरैक्ट करता है। इसकी वजह से स्पीड स्लो डाउन हो जाती है। अगले स्टेप में इंटीग्रिन्स जो कि डब्ल्यूबीसी के पास है, न्यूट्रोफिल के पास है इंटीग्रिन, वो आई ए आईसीएएम मॉलिक्यूल के साथ इंटरैक्ट करता है। इसके बारे में हम लोगों ने पहले चर्चा किया है, पिछले लेक्चर्स में आप देखेंगे तो उसमें आप समझ पाएंगे। वहां से थोड़ा आपको समझने की जरूरत यह है कि रोलिंग के लिए सेलेक्टिन्स का एक्सप्रेस होना ज्यादा जरूरी रहा, जबकि एडहेशन के लिए रोलिंग क्या होता है, स्पीड स्लो डाउन होती है, एडहेशन के लिए तेजी से चिपकता है और उसके बाद छोड़ता नहीं है। तो एडहेशन के लिए इंटीग्रिन्स किसके साथ जुड़ता है, आईसीएएम मॉलिक्यूल के साथ। तो इंटीग्रिन किसका होता है, इंटीग्रिन्स होते हैं, इंटीग्रिन्स डब्ल्यूबीसी के होते हैं और इंडोथेलियम की दीवारों पर, ये आप ऐसे समझिए ये डब्ल्यूबीसी है जिसके सरफेस पर इंटीग्रिन एक्सप्रेस हुआ है और ये एंडोथेलियम की दीवारों पर यहां से एक्सप्रेस हो रहा है ICAM molecule, intercellular adhesion molecule यहां पर एक्टिवेट होते हैं। इनके बीच में जब बॉन्डिंग बनती है, टाइट बॉन्डिंग बन जाती है, जिसकी वजह से अब डब्ल्यूबीसी खिसक नहीं सकता है, ये टाइटली अडहेयर, अडहेयर हो जाता है। इसी दौरान जब यहाँ इंडोथेलियल सेल्स की जो गैपिंग है वो इतनी ज्यादा हो जाती है कि इसको ट्रांसमाइग्रेट करा सके, तो डायपिसिस, डायपेडेसिस की प्रोसेस होती है और इन पूरे प्रक्रिया को केमिकल मीडिएटर्स ही रेगुलेट करते हैं, जिसके बारे में हमें डिटेल में बात करनी ही है, क्योंकि वो पूरा का पूरा जो भी हमारा सिस्टमिक पैथोलॉजी है और जो क्लिनिकल सब्जेक्ट्स हैं उसको समझने में बहुत मदद करते हैं। तो यहाँ पर मार्जिनेशन की जो प्रोसेस है वो सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। मैंने आपको बताया कि यहाँ इंडोथेलियल सेलेक्टिन्स जो हैं इन्हीं के बारे में आपको समझना है और ये बस इतना समझना है कि इंडोथेलियल सेलेक्टिन्स हैं, इसके अलावा और कुछ भी आपको नहीं जानना है। ये कैसे स्टिमुलेट होते हैं, स्पेसिफिक मीडिएटर्स होते हैं I L one और टिश्यू नेक्रोटिक फैक्टर्स, ये केमिकल मीडिएटर्स हैं जिनके द्वारा ये एक्टिवेट होते हैं। पी सेलेक्टिन्स, ये और ज्यादा नहीं पढ़ना, बस आप समझें ये प्लेटलेट्स पर पाए जाते हैं, प्लेटलेट्स पर पाए जाते हैं। इसके अलावा थोड़ी मात्रा में ये इंडोथेलियल सेल्स पर भी पाए जाते हैं। एल सेलेक्टिन एल ल्यूकोसाइट, यानी ये ल्यूकोसाइट के सरफेस पर होते हैं। इसके अलावा कोई बात नहीं जानना है, इसकी और कोई भी बात नहीं पढ़नी, इसकी और कोई भी बात नहीं पढ़नी है। ई सेलेक्टिन के लिए बस आपको समझना endothelial P platelet L leukocyte के सरफेस पर होते हैं। और मैंने आपको बताया ई ई से जुड़ता है, तो ई किससे जुड़ेगा और आई आई से जुड़ता है, ये बात हमने आपको बताया था। तो सॉरी ई जो इंडोथेलियल सेलेक्टिन्स हैं वो अपने तरीके से ज्वाइन करते हैं। इन सारी चीज़ों को हमने जो डिस्कस किया उसको किताब के साथ रिलेट करके पढ़ना बेहद ज़रूरी है। ये एनिमेशन पे अब हम चलते हैं। एनिमेशन में मैंने आपको दिखाने की कोशिश किया है कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म बॉडी में इंटर कर रहा है जिसने इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स को ट्रिगर किया। सबसे पहले यहाँ पर पहुँचते हैं आसपास के सेल्स जो कि मैक्रोफेजेस हैं। ये मैक्रोफेजेस यहाँ पहुँच करके इस बैक्टीरिया को इनगल्फ करते हैं और आप जानते हैं जो ही ये इनगल्फ करते हैं तुरंत ये बैक्टीरिया को इनगल्फ करने के दौरान केमिकल मीडिएटर्स रिलीज करते हैं। इन सारे केमिकल मीडिएटर्स के बारे में पढ़ना है। इस पूरी सूचना को एक दूसरे के साथ शेयर करने के लिए केमिकल मीडिएटर्स ही होते हैं जो गाइड भी करते हैं और मैसेज को एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचाने में पूरी तरीके से मदद करते हैं। तो सबसे पहले ये बात भी आपके दिमाग में आना चाहिए जो अभी तक नहीं डिस्कस किया गया था। अभी तक सिर्फ और सिर्फ हम डिस्कस कर रहे थे यहाँ पर होने वाले इवेंट्स के बारे में। यहाँ पर हम फोकस करते हुए हम सारी बात कर रहे थे कि वैस्कुलर इवेंट्स, सेलुलर इवेंट्स, लेकिन अब आपको ओवरऑल यहाँ से पूरे के पूरे इवेंट्स को समझने में मदद मिलेगा। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बैक्टीरिया ने एंट्री किया, सबसे पहले आसपास के जो मैक्रोफेजेस होते हैं वो जाकर के खाते हैं, वो केमिकल सब्सटेंसेस रिलीज करते हैं जिसकी ट्रिगर होने, जो एक ट्रिगर का काम करते हैं यहाँ पर ब्लड वेसल्स पर काम करने के लिए। ये है पूरी मैकेनिज्म और ये अल्टीमेट मैकेनिज्म है। आप देख सकते हैं ये साइटोकाइंस को रिलीज कर रहे हैं। ये साइटोकाइंस अब यहाँ पहुँचे तो इन साइटोकाइंस ने क्या किया, इन साइटोकाइंस ने एंडोथेलियल सेल्स पर काम किया और ये वैस्कुलर एंडोथेलियल सेल्स पर काम करते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे इसी तरीके से कुछ और भी सब्सटेंसेस जो साइड बाय साइड रिलीज होकर के पहुँचते हैं जो वैसोडाइलेशन करा चुके हैं। तो यहाँ पर एंडोथेलियल सेल्स ने क्या किया, कुछ सब्सटेंसेस को, कुछ मॉलिक्यूल्स को अपने सरफेस पर एक्सप्रेस कराना शुरू कर दिया। इसमें आप देख सकते हैं स्पेसिफिक मॉलिक्यूल्स या स्पेसिफिक रिसेप्टर्स जो सेलेक्टिन्स हैं वो सबसे पहले एक्सप्रेस होते हैं। मैंने आपको बताया था, अभी आपको याद होगा, सेलेक्टिन सबसे पहले एक्सप्रेस होगा। ये सेलेक्टिन सबसे पहले सेलेक्ट किया जाता है, आप ऐसे याद करें। ये सेलेक्टिन का एक्सप्रेस होने से क्या होता है, यहाँ सेलेक्टिन्स जब एक्सप्रेस होते हैं तो आपने इसके पहले के इवेंट्स में देखा है कि मार्जिन्स पर आ चुके हैं न्यूट्रोफिल्स। अब ये न्यूट्रोफिल्स अपने सरफेस के कुछ मॉलिक्यूल्स के साथ इंटरैक्ट करते हैं। ये मॉलिक्यूल है क्या, कार्बोहाइड्रेट बेस्ड कुछ मॉलिक्यूल होते हैं जिसमें सियालिल लेविस एक्स सब्सटेंस के बारे में मैंने कई बार आपको बोला है। क्या होते हैं, सियालिल लेविस एक्स सब्सटेंस। ये जो एक्स सब्सटेंस जो कार्बोहाइड्रेट नेचर का है ये सेलेक्टिन के साथ इंटरैक्ट करेगा। अब इसके इंटरैक्शन का फायदा क्या होगा, स्पीड स्लो डाउन हो जाएगी और ये धीरे धीरे रोल करते हुए अब डब्ल्यूबीसी आगे बढ़ेगा। आप देख सकते हैं यहां पर क्या हुआ, सेलेक्टिन ने सियालिल लेविस सब्सटेंस जो सियालिल लेविस एक्स सब्सटेंस के साथ इंटरैक्ट करके यहाँ पर देखें इंटरैक्ट हो रहा है, जिसमें सेलेक्टिन एस ने एस के साथ एस काम कराया, S S S C L selectin ने सी एल लेविस एक्स के साथ जब इंटरैक्ट किया तो स्लो स्पीड हो गई। ये एस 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 दिमाग में याद रहना चाहिए। इसकी वजह से हुआ क्या, रोलिंग होना शुरू हो गया। अब देखें ये रोल करते हुए आगे बढ़ रहा है। जब ये रोल करता है इसके बाद अगला इसको रोकने के लिए अडहेशन मॉलिक्यूल एक्सप्रेस होने शुरू हो जाते हैं। यहाँ पर अडहेयर करने के लिए इंटरसेलुलर अडहेशन मॉलिक्यूल्स और डब्ल्यूबीसी के सरफेस पर आप देख रहे हैं इंटीग्रिन्स, आई से आई, इसके पहले एस से एस, एस से एस, और अब अडहेशन के लिए इंटीग्रिन से आई से आई मॉलिक्यूल अब इंटरैक्ट कर रहा है ताकि अडहेयर करा सके। यहां पर आप देख रहे हैं इंटीग्रिन्स के बारे में, अब ये अडहेयर हो गया, चिपक गया। यहां पर मैंने आपको बताया आई सी ए एम, ऐसे ही वी सी ए एम एक और भी मॉलिक्यूल होता है जो कि इंडोथेलियल सेल्स पर यहाँ पर होता है, जो इंटर सेलुलर एडहेशन मॉलिक्यूल के अलावा वैस्कुलर सेल एडहेशन मॉलिक्यूल होता है। तो ये दोनों यहाँ से रिलीज होते हैं, एक्सप्रेस होते हैं और ये इंटीग्रिन्स के साथ जुड़ करके अब इसको टाइटली बाइंड कर देते हैं। इसकी वजह से होगा क्या, अब ये आगे बढ़ नहीं पाएगा। टाइट एडहेशन होने की वजह से न्यूट्रोफिल्स अब स्ट्रेच हो जाएंगे, स्ट्रेच होंगे। और इसी के साथ साथ एक इवेंट और चल रहा था। यहाँ पर कुछ मेडिकल सॉरी केमिकल सब्सटेंसेस ने क्या किया, ये डैमेज सेल से और भी केमिकल मीडिएटर्स आ रहे हैं। मैंने आपको बताया पूरी प्रोसेस को मीडिएट करने के लिए कई अलग अलग केमिकल मीडिएटर्स काम करते हैं। तो ये डैमेज टिश्यू से ब्रैडीकाइनिन पहुंचा हुआ है। इन सभी के बारे में हम बात करेंगे, आपको घबराना नहीं है। इन्होंने अब इसी दौरान क्या कर रखा है, एंडोथेलियल सेल्स के बीच में गैपिंग कर, करा रखा है, जिसकी वजह से ट्रांसमाइग्रेशन हुआ। क्या हुआ? ट्रांसमाइग्रेशन। आप यहां पर देख सकते हैं ये जो टाइटली जब ये अडहेयर हुआ, इसके बाद यहां पर देखें एंडोथेलियल सेल्स के बीच में गैपिंग बढ़ा और यहां पर देखा आपने ये ट्रांसमाइग्रेशन डायपेडेसिस हुआ और ये देखिए कीमोटैक्सिस हो रहा है, कीमोटैक्सिस हो रहा है। ये कीमोटैक्सिस केमिकल मीडिएटर्स आगे भी इसको गाइड कर रहे हैं और ये जा करके यहां पर आप देख सकते हैं डब्ल्यूबीसी ने आ, क्या किया, कीमोटैक्सिस के बाद फैगोसाइटोसिस किया। ये कीमोटैक्सिस कैसे होता है, कैसे फैगोसाइटोसिस होता है, मॉलिक्यूलर लेवल पर क्या क्या चेंजेस होते हैं, उनको भी रॉबिन्स ने मेंशन किया है, इसलिए हम बात करेंगे उसके बारे में। और घबराने की कोई बात नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ब्रैडीकाइनिन, जो सबसे पहले अभी आपने देखा इंजर्ड टिश्यू ने जो रिलीज किया था वो उस ब्रैडीकाइनिन ने यहाँ से ब्रैडी, ब्रैडी मीन्स आप समझते हैं ना, धीमा स्लो डाउन कर देना, ब्रैडी है ना। तो ब्रैडीकाइनिन ने क्या किया, यहाँ पर फ्लो को स्लो करके यहाँ पर आप देख रहे हैं चौड़ा कर दिया, यहाँ पर आप ये है ना, तो ये रास्ता चौड़ा हो गया। इसके अलावा ये मास्ट सेल्स को भी इसी दौरान ये एक्टिवेट करता है। कई सारे काम हैं। मास्ट सेल्स ने इसी दौरान हिस्टामिन रिलीज किया, ये भी केमिकल मीडिएटर है। ये मास्ट सेल ने फिर दोबारा यहाँ पर आप देख सकते हैं एंडोथेलियल सेल्स पर पहुंचे। ये एंडोथेलियल सेल्स पर ये सारी चीज़ें एक साथ चल रही होती हैं, ऐसा हम समझने के लिए बार बार हम अलग अलग तरीके से पढ़ रहे हैं, लेकिन आपको घबराना नहीं है। इन ब्रेडिकाइनिन्स ने पहले सीरीज में ही ये आकर के इंजर्ड टिश्यू से ये पहुंचे हुए थे, इन्होंने गैपिंग तैयार करना शुरू कर दिया था, जो कि हम वैस्कुलर इवेंट्स में ही हमने देखा था। उसी दौरान इन्होंने मास्ट सेल्स को भी रास्ते में ही कह दिया था कि आप लोग हिस्टामिन रिलीज करो। ये केमिकल मीडिएटर्स क्या करेगा, वैसोडाइलेशन कराने के दौरान इतना तेजी से देखिए अब गैपिंग बढ़ चुकी है, इस गैपिंग से फ्लूइड और एंटीबॉडीज और दूसरे क्लॉटिंग फैक्टर्स यहाँ से रिलीज होकर के साइट ऑफ INFLAMMATION पर पहुंचते हैं। यहाँ पर देखें ये स्वेल कर रहा है, देखा होगा आपने, इमेजिनेशन को ध्यान से देखेंगे तो ये स्वेल कर रहा है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक्सुडेट्स अब पहुंच रहे हैं। एक्सुडेशन और ट्रांसुडेशन की जो प्रोसेस है इसमें क्या डिफरेंस है इसको हमने आपको बता रखा है। इसी दौरान जो ये एंडोथेलियल सेल्स और आसपास की सेल्स प्रोस्टाग्लैंडिन्स एक केमिकल मीडिएटर्स है जिसको रिलीज करती हैं। यहाँ पर आपने देखा कि ये जो एक्सुडेशन की जो प्रोसेस चल रही थी, एक्चुअली ये पूरी की पूरी एक साथ सारी कहानियों को यहाँ पर मिक्सअप थोड़ा हो रहा है, लेकिन आपको घबराना नहीं है। आपको समझना है वैस्कुलर इवेंट्स पहले हुए, फिर उसको उसी दौरान सेलुलर इवेंट्स हुए। वैस्कुलर इवेंट्स में यहाँ पर देख रहे हैं फ्लूइड यहाँ पर फैल रहे हैं, यहाँ एडिमा हो रहा है जिसको बताया था मैंने हॉलमार्क ऑफ ACUTE INFLAMMATION। इस दौरान प्रोस्टाग्लैंडिन्स रिलीज होते हैं। ये प्रोस्टाग्लैंडिन यहाँ पर नर्व सेल्स को एक्साइट करते हैं पेन के सेंसेशन के लिए। तो प्रोस्टाग्लैंडिन के होने से यहाँ पेन का सेंसेशन जनरेट होता है। इस वजह से साइन ऑफ INFLAMMATION में हम कहते हैं ना रेडनेस, वार्मथ, पेन, स्वेलिंग, और लास्ट में जो जोड़ा गया था अल्टर्ड फंक्शन और लॉस ऑफ फंक्शन, ये भी बात पांच जो कार्डिनल साइन है। तो यहाँ पर हमने सेलेक्टिन्स के बारे में पढ़ लिया है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। इंटीग्रिन मॉलिक्यूल है जो कि बाद में काम आएगा। अभी मैंने आपको बताया था सियालिल लेविस एक्स ग्लाइकोप्रोटीन है, आप देख रहे हैं ये सियालिल एस ई सेलेक्टिन से देखिए बध रहा है। आप देखिए यहाँ इसके कलर को देखें तो ये ग्रीन कलर का है, यहाँ पर ये सेलेक्टिन एस एस से जाकर के जुड़ रहा है, जिसकी वजह से क्या हुआ, ये रोलिंग करना शुरू कर दिया। इसके बाद क्या होगा, इसके अगले स्टेप में यहाँ पर आप देखेंगे ये रोल करते हुए आगे बढ़ेगा और यहाँ देखें आप कीमोकाइंस भी रिलीज हो रहे हैं, वही केमिकल मीडिएटर्स, वो सारी चीज़ें जो हम पढ़ रहे हैं वही सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं इंटीग्रिन्स हैं, यहाँ इंटीग्रिन्स हैं और ये इंटीग्रिन्स आई से जुड़ेंगे। आप देखें अगले स्टेप में आप यहाँ देख रहे हैं इंटीग्रिन किससे जुड़ रहा है, आई आई से जुड़ रहा है, आई सी ए एम से जुड़ रहा है, जिसकी वजह से यहाँ देखिए अब ये टाइटली जुड़ जाएगा, आगे बढ़ नहीं पाएगा तो स्ट्रेच होगा। इसी दौरान केमिकल मीडिएटर्स ने सेल्स के बीच में जो गैपिंग तैयार कर रखा है उसकी वजह से यहाँ पर ट्रांसमाइग्रेशन होता है और ये साइट ऑफ इंजरी पर पहुँचने लगता है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर इस इमेज में देखा है और आपने ये भी देखा कि ये मैक्रोफेजेस सबसे पहले वहाँ पर पहुँचे थे, ये घटना भी आपने देखा था ना। मैक्रोफेजेस ने क्या किया, साइटोकाइंस रिलीज किए जिसमें tissue necrotic factor I L one ये सभी रिलीज होते हैं। मैंने आपको बताया पूरी पूरी प्रक्रिया गाइडेड होती है केमिकली मीडिएटर्स के द्वारा। तो यहाँ पर tissue necrotic factor I L one जो मैक्रोफेजेस के द्वारा रिलीज किए गए हैं उन्होंने भी इस काम के लिए मदद किया है। तो यहाँ पर आपने देखा कीमोटैक्सिस पूरी की पूरी प्रोसेस थी जिसमें यहाँ पर कीमोटैक्सिस जब ट्रांसमाइग्रेशन के बाद आगे उस साइट तक भेजने के लिए कुछ केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं, कीमोटैक्टिक सब्सटेंसेस होते हैं जो ल्यूकोसाइट्स को गाइड करते हैं। ये सब्सटेंसेस जो साइट ऑफ इंजरी की ओर गाइड करते हैं उसमें बैक्टीरिया के कुछ अपने प्रोडक्ट्स होते हैं, बैक्टीरिया के अपने कुछ सॉल्युबल प्रोडक्ट्स होते हैं जिसको देख करके, जिनके कंसंट्रेशन को समझते हुए डब्ल्यूबीसी वहां पहुंचता है। ये सब्सटेंस है एन फॉर्माइल मिथियोनिन टर्मिनाई, ये सब्सटेंस है एन फॉर्माइल मिथियोनिन टर्मिनाई। इसी तरीके से यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट सिस्टम के कंपोनेंट्स भी इसको गाइड करते हैं। ये बैक्टीरिया के प्रोडक्ट्स तो हैं ही, कुछ सेल के अपने प्रोडक्ट्स हैं जिसमें कॉम्प्लीमेंट सिस्टम के बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में कॉम्प्लीमेंट सिस्टम को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम कॉम्प्लीमेंट सिस्टम को समझ जाएंगे तो इम्यूनिटी को समझ जाएंगे, बहुत सारी चीज़ें हैं एक, एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई, तो कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर होना ज़रूरी है। तो यहाँ कॉम्प्लीमेंट सिस्टम के प्रोडक्ट भी इसको गाइड करते हैं, सी फाइव ए इसको गाइड करता है, लाइपोक्सीजनेज पाथवे में ल्यूकोट्राइन्स बी फोर इसको गाइड करता है, साइटोकाइंस के बारे में मैंने आपको बताया था, ये I L one और I L eight भी इसको गाइड करते हैं। अभी इस टर्म को सिर्फ आप रटे रहिए, अगले लेक्चर में हम इसको डिटेल में इसके सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स के साथ हम बात करेंगे। तो यहाँ पर कीमोटैक्सिस और एक्टिवेशन के लिए बैक्टीरिया के कुछ अपने प्रोडक्ट्स और एंडोथेलियल मीन्स हमारे सॉरी एंडोजिनस सब्सटेंसेस और बैक्टीरिया के कुछ अपने सब्सटेंसेस इसको एक्टिवेट करते हैं। अब यहाँ पर कीमोटैक्सिस एंड मीडिएटेड जो रिस्पॉन्स है इसकी वजह से यहाँ पर हम इसको लास्ट में हम बाद में डिस्कस करेंगे इस पॉइंट को, इस ग्राफ को, यहाँ पर आप उस इमेज को, इससे अच्छा है आप यहाँ पर समझें कि किस तरीके से ये गाइड होता है, कैसे ये साइट की ओर बढ़ने के लिए प्रेरित होता है।
यहाँ पर आप देखें तो ये जितने भी केमिकल मीडिएटर्स हैं इनके अपने अपने अलग अलग जगहों पर काम है, जिसको अभी समझना थोड़ा मुश्किल होगा आपके लिए। लेकिन आप यहाँ पर देखें साइटोकाइंस इंटर साइटोकाइंस जैसे इंटरफेरॉन गामा गामा जब ये पहुँचता है तो सेलुलर रिस्पॉन्सेज ये आ, कुछ इस तरीके से जनरेट होते हैं कि ये रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज को जनरेट करने के लिए प्रेरित करता है। ऐसे ही यहाँ फैगोसाइटिक रिसेप्टर्स होते हैं जिनमें जिनका जब इंटरैक्शन होता है, जिसमें अभी मैं आपको बताऊँगा मैनोज रिसेप्टर्स, जैसे यहाँ पर कुछ मैनोज जैसे कुछ सब्सटेंसेस के साथ जब ये बाइंड करता है तो यहाँ पर रिस्पॉन्सेज जनरेट होते हैं। तो यहाँ मैनोज रिसेप्टर्स की मदद से फिर ऐसे ही यहाँ स्कैवेंजर रिसेप्टर्स होते हैं जो आगे चल करके माइक्रोब्स को किल करने के लिए फैगोसिटिक रिसेप्टर या स्कैवेंजर जो रिसेप्टर्स होते हैं वो किल करने के लिए आगे एक्टिवेट करते हैं। तो यहाँ सब्सटेंसेस जो केमिकल मीडिएटर्स हैं और उनसे पहुँचने वाले सिग्नल को समझ करके अलग अलग तरीके से यहाँ रिस्पॉन्सेज आते हैं, जो थोड़ा मुश्किल प्रोसेस अभी हम इसको आगे डिस्कस करेंगे। अभी हमें समझना है कीमोटैक्सिस को। कीमोटैक्सिस को समझने के लिए इस दौरान कीमोटैक्सिस के दौरान ल्यूकोसाइट्स जब एक्टिवेट होते हैं तो कैसे सीडोपोडिया फॉर्म करते हैं, कैसे वो उस लोकेशन तक बढ़ते हैं, इस बारे में जब हम बात करते हैं तो पता चलता है कि कुछ सब्सटेंसेस हैं वो जब डब्ल्यूबीसी से आकर के बाइंड करते हैं, जिन्हें हम कीमो अट्रैक्टेंट कहते हैं। अभी हमने डिस्कस किया था, ये कुछ सब्सटेंसेस हैं जो कीमो अट्रैक्टेंट हैं। इस कीमो अट्रैक्टेंट के रूप में ये सब्सटेंसेस उस साइड से आ रहे हैं जिस जो गाइड कर रहे हैं इसको वहाँ पर जाने के लिए। तो इसमें कौन-कौन से सब्सटेंसेस हैं? इसमें सब्सटेंस है एक्सोजेनस सब्सटेंस के रूप में जो आ, आ रहे हैं, जो सब्सटेंस उनके दो नेचर होते हैं, या तो बॉडी खुद ऐसे सब्सटेंसेस को प्रोड्यूस करती है, एक्सोजेनस होते हैं, या हमारी बॉडी से खुद प्रोड्यूस होते हैं। तो एक्सोजेनस जो बाहरी, जैसे बैक्टीरिया ने कोई ऐसा सब्सटेंस यहाँ भेजा है जिसे पता चला डब्ल्यूबीसी को कि उधर ही जाना है। इसी तरीके से इंडोजिनस सब्सटेंसेस जैसे कि जो केमिकल मीडिएटर्स हैं, सी फाइव ए, ल्यूकोट्राइन्स है ना, और साइटोकाइंस यहाँ पर काम करेंगे जो इसको प्रेरित करते हैं कि आपका साइट किधर है, उस डायरेक्शन में जाना है, कैसे जाना है, उस पॉइंट को ये प्रेरित करते हैं। तो स्टेप्स क्या-क्या होंगे? कीमो जो ल्यूकोसाइट एक्टिवेशन की जो प्रोसेस है वो कैसे जनरेट होती है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैक्टीरिया से आए हुए प्रोडक्ट्स सी या फिर हमारे बॉडी से निकले हुए कुछ product C five A leukotrienes या फिर साइटोकाइंस जो सब्सटेंसेस हैं वो आकर के बाइंड कर रहे हैं। इस साइट पर आप देख सकते हैं यहाँ बाइंड कर रहे हैं। ये बाइंड कर रहे हैं किससे? स्पेसिफिक ट्रांस मेम्ब्रेन यहाँ पर प्रोटीन से बाइंड कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखें तो इस प्रोसेस को थोड़ा सा हमें एक बार और स्पेसिफाई करके समझने की ज़रूरत है। ये जाकर के किससे बाइंड कर रहा है? ये बाइंड कर रहा है specific transmembrane G protein coupled receptor से। जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर से ये जाकर के बाइंड कर रहा है। जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर से बाइंड कर रहा है on the surface of leukocytes. अब इसकी वजह से क्या हुआ, यहाँ पर एक प्रोटीन है जिसको आप ध्यान से देखेंगे तो समझ पाएंगे। ये एक प्रोटीन है जो कि जी प्रोटीन है, इसको, इसका रिक्रूटमेंट होता है। अब अगले स्टेप में आप देखें, बहुत ही ध्यान से समझने की जरूरत है, तो यहां से आप देख रहे हैं जी प्रोटीन जो यहां अभी अकेला था उसे रिक्रूट कर दिया गया, उसको जिम्मेदारी दे दी गई, इसके बंधते ही उसको जिम्मेदारी दे दी गई। जिम्मेदारी क्या दी गई है आप देखें, ये इस जी प्रोटीन ने का जब रिक्रूटमेंट होता है तो यहां पर एक एंजाइम होता है फास्फोलाइपेज सी, यहां पर एक एंजाइम होता है फास्फोलाइपेज सी, उसको जाकर के एक्टिवेट करता है। ये बात हमने ड्रग्स में पढ़ा है, इसके पहले अगर आपने मेरे लेक्चर्स देखे होंगे फार्मा के, तो उसमें मैंने एपिलेप्सी में इन सारी प्रोसेस को समझाया है। यह लगभग ऐसी ही प्रोसेस आप बायोकेमिस्ट्री में भी पढ़े होंगे। बाहर से कोई सिग्नल मॉलिक्यूल आता है तो वहां सेकेंडरी मैसेंजर जनरेट किए जाते हैं, आपने पढ़ा है इन सारी चीज़ों को, कुछ वैसी ही प्रोसेस यहाँ पर हो रही है। यहाँ पर जी प्रोटीन एक्टिवेट होने के बाद फास्फोलाइपेज सी एक्टिवेट किया गया है, फास्फोलाइपेज सी, और ये क्या है, जी प्रोटीन है। थोड़ा मैं शॉर्टकट लिख रहा हूं, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ें अभी आपको समझ में आएंगी, डरने से बिल्कुल काम नहीं चलना है, अच्छे तरीके से समझना है। तो यहाँ पर देखिए फास्फोलाइपेज सी जब एक्टिवेट हुआ तो इसी दौरान कुछ और चीज़ें भी इनिशिएट होती हैं, कुछ और ये फास्फोलाइपेज सी ने एक और एंजाइम को यहाँ जनरेट करने के लिए प्रेरित किया है। तो अभी हम देखेंगे यहाँ पर क्या हुआ, रिक्रूटमेंट हुआ जी प्रोटीन का, जी प्रोटीन को रिक्रूट किया गया, आप यहाँ देखें, जिसने एक्टिवेट किया एक्टिवेशन ऑफ फास्फोलाइपेज सी को। फास्फोलाइपेज सी एक्टिवेट होने के बाद अब कुछ एंजाइम्स को रिक्रूट करेगा। अब ये रिक्रूट करता है फास्फोइनोसिटॉल थ्री काइनेज को। अब यहां पर आप देखें, इसने रिक्रूट किया, इसने आगे प्रेरित किया एक नए एंजाइम, काइनेज मींस एंजाइम, कौन है, phosphoinositol three kinase, phosphoinositol three kinase को एक्टिवेट किया। इसकी वजह से क्या हुआ, आईपी थ्री मॉलिक्यूल एक्टिवेट हुए। अब यहां पर क्या होगा, आईपी थ्री मॉलिक्यूल एक्टिवेट हुए हैं। ये आईपी थ्री मॉलिक्यूल का एक्टिवेट होना बहुत बड़ी घटना होती है। ये आईपी थ्री मॉलिक्यूल जो एक्टिवेट हुए हैं ये आगे पहुंचेंगे। आप यहां पर देखें आईपी थ्री काइनेज के एक्टिवेट होते ही, यहां पर देखें पहले आईपी थ्री काइनेज मॉलिक्यूल यहां पर है, उसने एक्टिवेट कर दिया किसको? IP3 molecule को। ये जो मॉलिक्यूल जा रहा है ये IP3 molecule है और ये है PI3। PI3 means phospho inositol 3 kinase, और जिसकी मदद से आगे एक्टिवेट हुआ है इनॉट, यहाँ पर IP3 molecule. अब ये I, IP3 molecule धीरे धीरे करके पहुंचता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर। ये किस पर पहुंचता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर। हालांकि काम अब ये यहाँ पर दो साइड में अब ये करेंगे। ये IP3 molecule दो डायरेक्शन में काम करते हैं। आप यहाँ पर देखें, एक साइड इधर जा रहा है और दूसरा साइड इधर चल रहा है। एक साइड में ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन के, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के फास्फोलिपिड्स पर काम करते हैं। यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये फास्फोलिपिड्स पर काम करना शुरू करते हैं, जिसके द्वारा यहाँ पर आप दो घटनाएं देख रहे हैं। यहाँ पर आप एक घटना देख रहे हैं इधर के डायरेक्शन में और दूसरी घटना आप देख रहे हैं यहाँ पर। एक बार फिर से आप समझें, सब्सटेंस आकर के जुड़ा, जी प्रोटीन एक्टिवेट हुआ, जी प्रोटीन ने फास्फोलाइपेज सी को एक्टिवेट किया, फास्फोलाइपेज सी ने एक काइनेज एंजाइम को एक्टिवेट किया, जिसकी वजह से IP3 activate हुआ। IP3 ने फास्फोलाइपेज की मदद से यहां पर आगे प्लाज्मा मेम्ब्रेन के फास्फोलिपिड पर आगे काम कर रहा और इधर जा रहा है ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर। तो IP3 के ने दो डायरेक्शन में मूव करना शुरू किया। अब इसकी वजह से क्या होगा, यहां पर जब इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की ओर ये बढ़ रहा है तो ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के भीतर से ये, आ, ये क्या करेगा, ये साइट, ये, आ, यहाँ पर इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से ये कैल्शियम के स्टोरेज को अब रिलीज कराना शुरू करेगा और बाहर से भी इनटेक कैल्शियम का बढ़ जाएगा। तो इस डायरेक्शन में जब आप देख रहे हैं, यहां पर जो IP3 पहुंचा है सेकेंड मैसेंजर के रूप में, तो इसने क्या किया, कैल्शियम जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में था उसके सब स्टोर को बाहर निकाला। इसके अलावा प्लाज्मा मेम्ब्रेन से भी कैल्शियम आयंस अब क्रॉस करके अंदर आना शुरू करेंगे। आप जानते हैं कैल्शियम आयंस के आते ही अब एक्टिन और मायोसिन एक्टिव हो जाएंगे, जो इंट्रासेलुलर जो, जो एक्टिन और मायोसिन है वो एक्टिव हो जाएंगे और एक खास डायरेक्शन में सीडोपोडिया बनाना शुरू कर देते हैं। तो ये प्रोसेस होती है। वहीं पर आप इधर की ओर देख रहे हैं, इधर जो आया है इसने reactive oxy, means oxidant species बनाना इसने शुरू किया है। यहां पर आप देखेंगे तो जो इधर की ओर आया है इसने ऑक्सीजन के फ्री रेडिकल्स बनाना शुरू कर दिया है। इसी दौरान कुछ सेक्रेटरी ग्रैन्यूल्स भी बनने शुरू हो गए हैं, जिसको हम कहते हैं सेक्रेटरी ग्रैन्यूल्स यहाँ बनते हैं। इधर की ओर IP3 ने सेकंड मैसेंजर इधर गया, कैल्शियम आयन को बुलाया, कैल्शियम आयन को रिलीज कराया। इधर जब IP3 पहुंच रहा है तो उसने यहां पर आप देख सकते हैं सेक्रेटरी ग्रैन्यूल्स बनाता है, जो सेक्रेटरी ग्रैन्यूल्स बाहर जाकर के डी कराते हैं, डीग्रेनुलेशन होता है। यहीं पर आप देख रहे हैं इसी दौरान ऑक्सीजन के फ्री रेडिकल्स बनते हैं जो कि डैमेज्ड पार्ट को वहां पर बैक्टीरिया को मारने के लिए मदद करेंगे। ये दो घटनाएं आपने देखा, एक साइड में इधर जहां सेक्रेटरी मॉलिक्यूल्स तैयार किए जा रहे हैं जो कि डिफेंस मैकेनिज्म में काम करेंगे, यहाँ कैल्शियम आकर के गाइड कर रहा है। इसी दौरान यही कैल्शियम आप आगे चल करके हम केमिकल मीडिएटर्स में पढ़ेंगे, यही कैल्शियम इधर की ओर आकर के ये कुछ और भी काम कराता है। यह कैल्शियम जो बढ़ा है इसने एडहेशन मॉलिक्यूल्स को एक्सप्रेस कराना शुरू कर दिया। आप देख सकते हैं एडहेशन मॉलिक्यूल्स को एक्सप्रेस कराना इसने शुरू कर दिया है। तो ये भी चीज़ें हैं इसके साथ जुड़ी हुई। और ये यही कैल्शियम मॉलिक्-, कैल्शियम का जो मॉलिक्यूल है इसने एराकिडोनिक एसिड को बनाने की जो प्रोसेस है उसको एक्टिवेट कर दिया है। तो एराकिडोनिक एसिड आगे चल करके हम पढ़ेंगे, ये भी एक तरीके का केमिकल मीडिएटर्स हैं। तो ये कैल्शियम ने आगे इधर चैनलाइज किया, इधर एराकिडोनिक एसिड बनाने लगा, इधर कुछ सब सरफेस के रिसेप्टर्स को जनरेट कराना इसने शुरू कर दिया। तो ये कई बातें यहाँ पर जुड़ी हुई हैं जो शुरू हुआ सब्सटेंस के जुड़ने से, जी प्रोटीन का एक्टिवेशन हुआ, जी प्रोटीन के एक्टिवेशन से फास्फोलाइपेज सी एक्टिवेट हुआ, फास्फोलाइपेज सी ने PI3K को एक्टिवेट किया, काइनेज एंजाइम को एक्टिवेट किया, जिसने IP3 को एक्टिवेट किया, IP3 endoplasmic reticulum की ओर बढ़ा तो कैल्शियम रिलीज कराया। अब कैल्शियम कई काम और कर रहा है, उधर एक्टिन को फॉरवर्ड कर रहा है ताकि डायरेक्शन मिले, इधर ये एराकिडोनिक एसिड को एक्टिवेट कर रहा है, इसके सरफेस के मॉलिक्यूल्स को एक्सप्रेस करा रहा है, ये कैल्शियम का काम इधर हो रहा है IP3 की मदद से, इधर IP3 काम करा रहा है रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज बनाने में और सेक्रेटरी ग्रैन्यूल्स बनाने में। तो IP3 ने दो तीन काम कराए, ये सेकेंडरी मैसेंजर्स हैं जिसके बारे में हम जानते हैं। तो ये सारी चीज़ें सेल में लगातार चलती रहती हैं। अगर ये प्रोसेस सही तरीके से ना हो, अगर ये कीमोटैक्सिस की प्रोसेस सही तरीके से ना हो, तो एक बीमारी होती है शेडियाक हिगाशी सिंड्रोम। ये एक बीमारी होती है बच्चों में, शेडियाक हिगाशी सिंड्रोम। आप पीडियाट्रिक्स के वार्ड्स में इसके केसेस आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर शेडियाक हिगाशी सिंड्रोम हो सकता है अगर ये कीमोटैक्सिस की प्रोसेस अच्छी नहीं रही। इसके बारे में हम लास्ट में डिस्कस करेंगे, क्योंकि उस पर बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। शेडियाक हिगाशी सिंड्रोम जिसमें डिफेक्टिव कीमोटैक्सिस होती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कैल्शियम आयन। अब यहाँ पर मैंने आपको बताया एक्टिवेशन आपने देखा, ये जो थ्री पॉइंट मैंने थोड़ा सा अपने तरीके से यहाँ पॉइंट्स दिखाए हैं, इस किताब की जिस इमेज का अपना पॉइंट्स होंगे उस पर आप ज़्यादा ध्यान न दें। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जब एक्टिव हो गया तो इसने IP3 को एक्टिवेट किया, IP3 ने कैल्शियम आयन को रिलीज कराना शुरू किया अपने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से और बाहर से भी लेकर के आ रहा है। यहीं पर आप देख रहे हैं IP3 ने एक और काम किया है। यहाँ पर देखें कई तरीके से काम चल रहे हैं, चार पांच जो भी घटनाएं चल रही हैं। कैल्शियम इधर आकर के आप देखेंगे तो कैल्शियम इधर आकर के क्या कर रहा है, एराकिडोनिक एसिड को सिंथेसाइज करा रहा है। उधर जा रहा है तो क्या करा रहा है, polymerisation of actin. Actin polymerise होंगे तो क्या होगा, सीडोपोडिया बनने की तरीके में मदद मिलेगी।
तो ये चीज़ें होती हैं। अब हमने समझा कि ये कीमोटैक्सिस की प्रोसेस, मैंने आपको बताया कीमोटैक्सिस की प्रोसेस अगर बहुत वेल रेगुलेटेड नहीं रही तो समस्या हो सकती है। इस पर हम बाद में बात करेंगे। अब हम बात करते हैं फैगोसाइटोसिस और डीग्रेनुलेशन के बारे में। इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करते हैं क्योंकि बड़ा लेक्चर हो जाएगा तो आपके लिए समस्या होगा।